Namaskar dosto, मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं tyagi ji technical. आज मैं आपको बताने वाला हूं MX Player के कुछ ऐसे एडवांस फीचर्स जो जिनके बारे में शायद आपको नहीं पता होगा। अगर आप उनको यूज़ करना शुरू कर देंगे तो आपको MX Player आप और अच्छे से यूज़ कर पाएंगे और उसके एडवांस फीचर का फ़ायदा उठा पाएंगे। तो दोस्तों पहले फीचर के बारे में बात करता हूं। जैसे कि आप सभी MX Player पर वीडियोस चलाते हैं, तो वीडियोस चलाने के बाद देखिए मैं बताता हूं आपको। देखिए जैसे कि वीडियो है तो इसका साउंड लेवल जो है वो 15 तक जो है वो मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा हम साउंड नहीं बढ़ा सकते। लेकिन हम एक ऑप्शन को इनेबल करके इस साउंड को 200% यानी कि इसकी डायरेक्ट डबल कर सकते हैं। तो वो कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए देखिए यहाँ पर जाइएगा आप थ्री डॉट पे, थ्री डॉट पे जाने के बाद सेटिंग्स के ऑप्शन में जाइएगा। सेटिंग्स के ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर डिकोडर करके ऑप्शन आएगा, इसको आप क्लिक कीजिएगा। डिकोडर में क्लिक करने के बाद देखिए यूज एच डब्ल्यू प्लस डिकोडर, इसको आप इनेबल कर दीजिएगा। इनेबल करने के बाद वापस हम अपनी वीडियो पे जाएंगे। वीडियो पे जाने के बाद देखिए यहाँ पे वीडियो में यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एच डब्ल्यू लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको एच डब्ल्यू, इस पे एच डब्ल्यू पे हम क्लिक करेंगे और इस पे एच डब्ल्यू प्लस डिकोडर पे हम यहाँ पे इसको चूज कर लेंगे। फिर उसके बाद हम अपना अगर हम साउंड बढ़ाएंगे, देखिए यहाँ पे ऐसे करके, तो देखिए हमारा थर्टी तक साउंड आ गया है। तो इस तरीके से जो है हम अपने साउंड जो है इसमें टू हंड्रेड परसेंट तक बढ़ा सकते हैं गाइस। तो ये बहुत अच्छा फीचर हो सकता है उन लोगों के लिए जिनकी वीडियोस में आवाज़ कम है, तो वो इस तरीके से अपनी साउंड को डबल कर सकते हैं। तो गाइस दूसरे फीचर के बारे में अगर बात करें तो जैसे कि आपका कोई, आप कोई वीडियो देख रहे हैं और वीडियो देखते देखते अगर आपको कोई मेल आया या कोई कोई व्हाट्सअप मैसेज आया या फिर कोई भी आप काम करना चाहते हैं और अपने वीडियो को रोकना नहीं चाहते, पॉज नहीं करना चाहते, आपका वीडियो जो है वो चलता रहेगा बैकग्राउंड में, तो आप उस ऑप्शन को कैसे इनेबल कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आप सेटिंग्स में जाइएगा। सेटिंग्स में जाने के बाद प्लेयर में जाइएगा। प्लेयर में जाने के बाद आप नीचे जाएंगे, देखिए यहाँ पे आएगा ऑप्शन बैकग्राउंड प्ले, तो यहाँ पे आप आएगा बैकग्राउंड प्ले पे, इसको आप इनेबल कर दीजिएगा। Audio playback will be continued in the background even after the screen turns off, यानी कि आपकी जो बैकग्राउंड में साउंड है वीडियो उसको वो चलती रहेगी। ठीक है गाइस, ऑडियो उसका पीछे चलता रहेगा, आपको सुनाई देगा, लेकिन आपकी वीडियो जो है वो पॉज नहीं होगी। तो गाइस मैं आपको जैसे दिखा देता हूँ, मैं अपना व्हाट्सअप ओपन करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे एक वीडियो चला के कि ये बैकग्राउंड में चलता है कि नहीं चलता है। देखिए जैसे मेरी वीडियो चल रही है, अब मैं अपना व्हाट्सअप ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस देखिए मेरी जो वीडियो है वो चल रही है, मेरा व्हाट्सअप ओपन है और देखिए पीछे बैकग्राउंड में वीडियो चल रही है मेरी और मेरा व्हाट्सअप ओपन है। तो गाइस मैं अपना व्हाट्सअप मैसेज पढ़ के और इसको रिप्लाई करके वापस अपनी वीडियो में जा सकता हूँ। गाइस ये वीडियो ख़त्म हो गई है तो मैं वापस अपनी वीडियो में जा सकता हूँ। इस तरीके से हम जो है इसको बैकग्राउंड में अपनी वीडियो वो चला सकते हैं बिना पॉज किए और किए, और अपना दूसरा जो काम है वो भी कर सकते हैं गाइस। गाइस तो तीसरा ऑप्शन है वो भी बहुत अच्छा है। जैसे कि हमारी ये स्क्रीन दिख रही है, इसमें देखिए ये सारी व्हाइट कलर में स्क्रीन आ रही है। अगर हम चाहते हैं इसकी पूरी थीम चेंज करना तो वो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने MX Player की पूरी थीम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आप सेटिंग्स में जाइएगा। सेटिंग्स में जाने के बाद आप लिस्ट में जाइएगा। लिस्ट में आने के बाद देखिए यहाँ पे थीम का ऑप्शन दिखेगा, तो मैं यहाँ पे थीम पे क्लिक करता हूँ। थीम पे क्लिक करने के बाद देखिए इतने सारे कलर्स में थीम आ गए, तो मैं इसे इस हिसाब से चेंज कर सकता हूँ। जैसे मैं ये वाली पिंक कलर की थीम अगर चूज करता हूँ तो देखिए बैक करके देखिए ये सारी थीम चेंज हो गई है। तो गाइस इस तरीके से आप अपनी पूरी थीम वगैरह चेंज कर सकते हैं, उसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव और ब्यूटीफुल बना सकते हैं अपने डिस्प्ले को। तो गाइस चौथे फीचर के बारे में मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि हम कोई वीडियो प्ले करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो प्ले करके। तो देखिए जैसे मैंने ये वीडियो प्ले करी गाइस, तो इस तरीके से अगर हमें इसको पॉज करना है या फिर वापस इसको जो है चलाना है वीडियो को या फिर वापस पॉज करना है, तो इसके लिए हमें इसी बटन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर हम चाहते हैं कि हम स्क्रीन पर कहीं भी टैप करें और वीडियो पॉज हो जाए, फिर रिज्यूम हो जाए, फिर पॉज हो जाए, तो आप कैसे कर सकते हैं उस ऑप्शन को, तो मैं उसके लिए आपको बताता हूँ। तो आप वापस जाइएगा, देखिए यहाँ पे क्लिक कीजिएगा थ्री डॉट पे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद सेटिंग्स में जाइएगा। सेटिंग्स में जाने के बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा प्लेयर, प्लेयर पे जाइएगा। प्लेयर में जाने के बाद कंट्रोल्स में जाइएगा। कंट्रोल्स में जाने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा डबल टैप पे प्ले एंड पॉज, इस पे आप क्लिक कर दीजिएगा। देखिए मैं यहाँ पे कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। अगर double tap and play and pause, अगर मैं इस पे क्लिक करूंगा, इसको ओके कर देता हूँ, फिर वापस मैं अपनी वीडियो को चलाता हूँ। अगर देखिए जैसे ये मेरी वीडियो चल गई, अब मैं इस पर डबल टैप करूंगा तो ये वीडियो रुक जाएगी। अब इस पर डबल टैप करूंगा तो ये वापस से प्ले हो जाएगी। तो गाइस इस ऑप्शन के थ्रू जो है हम सिर्फ एक बटन पे के लिए, जैसे इसी बटन से हम इसको जो है प्ले और पॉज नहीं कर सकते। स्क्रीन पर कहीं भी डबल टैप करके अपनी वीडियो को प्ले कर सकते हैं और पॉज कर सकते हैं। तो गाइस ये अच्छा फीचर हो सकता है, आप इसको यूज करके देखिएगा अपने MX Player में। गाइस जो पांचवा फीचर है वो भी बहुत अच्छा है। जैसे कि हमारे MX Player में बहुत सारी फाइल्स होती हैं, बहुत सारे वीडियोस होते हैं। अगर कुछ ऐसी फाइल्स होती है जो हम किसी को दिखाना नहीं चाहते, अगर कोई हमारा मोबाइल यूज़ करे तो हम उसको हाइड कर सकते हैं। तो गाइस जैसे कि मेरी ये सेकंड वाली वीडियो है, मैं इसको हाइड करना चाहता हूँ MX Player से, तो कैसे कर सकता हूँ? तो हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद देखिए इसको यहाँ पे एडिट का बटन आएगा, हम इसको एडिट करेंगे। हम इसके फाइल नेम को रीनेम कर देंगे। हम सब फाइल से पहले इसका जो फाइल नेम है, देखिए मैं यहाँ पे इसके नाम से, पूरे नाम से पहले जो है, देखिए मैं दिखाता हूँ आपको करके, देखिए इसके नाम से पहले हम यहाँ पे डॉट लगा देंगे। डॉट लगाते जैसे इसको ओके करेंगे ये फाइल जो है डिसअपियर हो जाएगी। देखिए गाइस यहाँ से डिसअपियर हो गई है। तो इस तरीके से हम अपनी फाइल्स को जो है वो डिसअपियर कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं। तो गाइस अगर इस फाइल को मैं वापस लाना है तो कैसे लाएंगे, देखिए यहाँ पे आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद सेटिंग्स में जाएंगे। ठीक है गाइस, सेटिंग्स में जाने के बाद देखिए यहाँ पे प्लेयर लिस्ट मिलेगा। लिस्ट में जाने के बाद देखिए नीचे आएंगे और यहाँ पे आएगा show hidden files and folders, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। ठीक है गाइस, तो हमारी जो फाइल है वो वापस इसमें देखिए ये हमारी शो हो गई। तो गाइस इसको मैं वापस यहाँ से रिनेम कर देता हूँ। तो गाइस अगर हम इस ऑप्शन को यहाँ से वापस भी डिसेबल कर दे तब भी वो फाइल हमें यहाँ पे शो होगी, क्योंकि हमने उसका फाइल जो है वो नेम जो है उसको रिनेम कर दिया है। तो गाइज अगर आप कोई वीडियो को हाइड करना चाहते हैं, कोई फाइल है आपकी जो आपकी वीडियो है वो किसी को नहीं दिखाना चाहते, अगर कोई दूसरा आदमी आपके जो MX Player है उसको एक्सेस करता है तो, तो आप इस ऑप्शन के थ्रू अपनी फाइल को जो है वो हाइड कर सकते हैं। तो गाइस छठा फीचर जो है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैं ये वीडियो प्ले कर रहा हूँ, देखिए इस वीडियो को प्ले करने के बाद देखिए यहाँ पे देखिए ये इंटरफेस आ रहा है, सारा वाइट वाइट दिख रहा है, पूरी जो इसकी जो इंटरफेस है वो सब वाइट वाइट दिख रहा है। अगर हम इसको चाहते हैं कि इसको कलरफुल बनाएं, इसको और अच्छे से इसको करें तो कैसे कर सकते हैं, तो मैं इसके बारे में आपको बताता हूँ। तो गाइस उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो वापस हम अपने थ्री डॉट में जाएंगे। थ्री डॉट में जाने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे हमें जो दिखाई देगा ऑप्शन, देखिए यहाँ पे क्लिक कीजिएगा प्लेयर पे। प्लेयर पे जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा स्टाइल का। स्टाइल पे आप क्लिक कीजिएगा। देखिए तो यहाँ पे हम पूरी फ्रेम चेंज कर सकते हैं, इसकी दूसरे कलर में कर सकते हैं। ठीक है गाइस, जैसे मैं यहाँ पे ब्लू कर देता हूँ और बाकी इसको कम ज़्यादा कर देता हूँ इस तरीके से। देखिए गाइस इससे आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा, जैसे आपको कंट्रोल्स यानी कि बटन वगैरह आपको कैसे दिखाई देने हैं, आप ज़रा ये इस तरीके कर दीजिए। जैसे मैं इस पर कर देता हूँ, इस पर कर देता हूँ। ठीक है गाइस, इस तरीके से कर देता हूँ अगर, तो इसको ओके कर देता हूँ यहाँ से। ठीक है अब इसके बाद ये सारी ऑप्शन इसको इनेबल कर देता हूँ। तो वापस मैं जाता हूँ, अगर वीडियो प्ले करता हूँ अपनी, तो देखिए इसका जो पूरा लुक है वो चेंज हो गया, दूसरे कलर में हो गया। तो गाइस इस तरीके से हम जो है पूरा इंटरफेस, जो पूरी थीम वगैरह ये सब जो है वीडियो में जो चलता है उसको चेंज कर सकते हैं गाइस। तो आप इसको यूज करके देखिएगा और अपने जो MX Player है उसका जो इंटरफेस आप दूसरे कलर में कन्वर्ट करके देखिएगा। दोस्तों अब मैं लास्ट फीचर के बारे में बताता हूँ। आप जो MX Player यूज करते हैं मोस्टली वीडियो को चलाने के लिए, वीडियो प्ले करने के लिए यूज करते हैं, लेकिन आपको पता है क्या हम MX Player में ऑडियो फाइल्स भी प्ले कर सकते हैं। तो उसको कैसे इनेबल करते हैं ऑडियो प्लेयर को, वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा ऑडियो का। ऑडियो पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आएगा यूज एज ऑडियो प्लेयर। हम इसको इनेबल कर देते हैं। इनेबल करने के बाद जैसे ही मैं वापस जाऊंगा अपनी फाइल्स में, देखिए मेरी जो फाइल्स हैं, बाकी जो मेरी ऑडियो फाइल्स है वो दिखनी वो शुरू हो जाएंगी। तो मैं यहाँ से कोई भी जो ऑडियो फाइल है उसको प्ले कर सकता हूँ गाइस इस तरीके से, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आप अपने जो MX Player है वो एज ए ऑडियो प्लेयर भी यूज़ कर सकते हैं। आई होप गाइस आपको ये जो ट्रिक्स हैं वो MX Player की वो पसंद आई होंगी। आप इनको यूज़ करके देखिए। अगर आपको ये ट्रिक्स पहले से पता है तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको अगर नहीं पता है तो आप इनको यूज़ करके देखिएगा। आई होप गाइस आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जय भारत, जय।